आज हम आपको बताने जा रहे हैं यूपी प्रयागराज के किटगंज में रहने वाले अंकित जायसवाल के बारे में, जो अपने लोकल एरिया के हीरो हैं। लोग उन्हें अंकित टॉर्जन के नाम से भी जानते हैं। वो एक सर्प मित्र भी हैं। अंकित जायसवाल ऐसे लोगों की मदद करते हैं जो उन्हें कॉल करता है या किसी के घर पर जब कहीं सांप निकलता है तो वो तुरंत अपना सब कुछ काम छोड़कर लोगों की सहायता के लिए जाते हैं। साथ ही वे कई ऐसे जीवों की भी सहायता करते हैं जिनको चोट लग जाने के बाद लोग ऐसे ही छोड़ दिया करते हैं। अंकित के इन सारे कामों को देखते हुए लोग उनकी काफ़ी सराहना करते हैं। प्रयागराज के रहने वाले अंकित पिछले 12 साल से जहरीले सांपों को हाथों में पकड़ रहे हैं। पूरे जिले में कोई भी ऐसा क्षेत्र नहीं होगा जहां पर अंकित के बारे में चर्चा ना हो। ऐसे में प्रयागराज के लोगों ने अंकित का नाम टॉर्जन रख दिया है। अंकित पिछले 12 सालों में तकरीबन ढाई हजार से अधिक जहरीले सांपों को पकड़ चुके हैं। उनकी खास बात तो ये है कि वो इन जहरीले जंतुओं को मारते नहीं बल्कि जंगलों में सुरक्षित छोड़ देते हैं।
वो सांप निकला था हमारे यहाँ तो छः फीट का उसकी लंबाई थी, काफ़ी बहुत बड़ा सांप था, काफ़ी जहरीला सांप था। हम लोग पूरे घर वाले परेशान हो गए ढूँढने के लिए। फिर उसके बाद हमने मोबाइल पे देखा तो उनका आया तो हमने उनको फ़ोन करके, अंकित को फ़ोन करके बुलाए तो उसको देखा, उसको मारा उरा नहीं।
अंकित को।
<clears throat> काफ़ी टाइम तक ढूंढ रहे थे, पूरे जितने घर पे थे सब कोई परेशान हो गए, ढूंढते ढूंढते नहीं मिला। फिर भैया को, अंकित को फ़ोन किए, फिर वो आए हमारे, पकड़े, फिर पकड़ के उसको लेके जंगल पे छोड़ छोड़ दिए।
अच्छा हम्म, क्या कहना चाहते हैं अंकित कितने सावधानी से पकड़ते हैं?
अरे अं, अंकित पकड़ते हैं, मतलब वो लकड़ी रहता है ना, लोहे का रहता है ना, तो उसी से मतलब पकड़ लेते हैं और पकड़ के उसको डिब्बे में भर लेते हैं।
हाँ। हाँ। अच्छा आप आप इन्हें टार्जन कहते हैं? टार्जन लोग कहते हैं इन्हें टार्जन कहते हैं।
हाँ, टार्जन बोलते हैं सबको।
अच्छा ठीक है क्या नाम है आपका?
हम्म, जी। मेरा मनोज नाम है।
प्रयागराज के किडगंज के रहने वाले अंकित को बचपन से ही डिस्कवरी चैनल, एनिमल प्लैनेट देखने का शौक था, जिससे अंकित को यहीं से जानवरों के प्रति लगाव पैदा हुआ और अंकित को लगा कि जब जहरीले जंतु किसी को काटते नहीं, जब तक कि उन्हें कोई नुकसान ना पहुंचाए, तो ऐसे में क्यों ना हमें भी उनकी सुरक्षा का पूरा ख्याल रखना चाहिए। अंकित ने सबसे पहली बार पाँच फीट का कोबरा सांप पकड़ा था, जिसे देखकर वहां पर मौजूद लोग बहुत डर गए थे। लेकिन अंकित ने इंडियन कोबरा को पल भर में अपने हाथों से पकड़ लिया, जिसे देखकर लोगों को बड़ा आश्चर्य हुआ।
मैं अब तक 2000 से ज़्यादा सांपों को बचा चुका हूँ और मैं डिस्कवरी का बहुत ही बड़ा फ़ैन था। मैं डिस्कवरी देखना ज़्यादा पसंद करता हूँ। मुझे और कोई चैनल बिल्कुल अच्छा भी नहीं लगता, सिर्फ ओनली डिस्कवरीज। अगर मैं घर पर हूँ तो डिस्कवरी डिस्कवरी, सिर्फ ओनली डिस्कवरी।
किस तरीके के सांप या अन्य जीवों को आपने पकड़ा है?
मैंने मगरमच्छ है, बीच खोपड़ा है, बाकी रैट स्नेक जिसे धामन भी बोलते हैं, और इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा, और जैसे कि स्पेक्टिकल कोबरा की फ़ीमेल जो होती है नागिन, वो बहुत ही ज़्यादा फुर्तीली होती है और जल्दी हाथ में नहीं आती। ऐसे ही जानवर का मैंने रेस्क्यू किया एंड सेफ़ प्लेस पर ले जाकर रिलीज़ किया।
अच्छा, कहाँ से सीखा ये ट्रेनिंग कहाँ से मिली? क्योंकि इतने सांपों को आपने रेस्क्यू किया है, लोग देख के ही डर जाते हैं, पानी वाले सांपों को ही डर जाते हैं, तो आप इतने जहरीले सांपों को रेस्क्यू कैसे किया आपने?
मैंने डिस्कवरी देखता था तो वो रेस्क्यू जब करते थे तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता था। मैंने सोचा मैं भी ये करूँगा, तो मैं बहुत छोटा था तब। मैंने स्टार्टिंग की मनकामेश्वर के नीचे से, कील बैक वाटर स्नेक को रोका। जब कील बैक स्नेक को मैंने रोका तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। वो काफ़ी एक्टिव भी था, क्योंकि कील बैक वाटर स्नेक ऐसा सांप है जो अगर एक बार काटेगा आपको तो 20 से 25 बार ही काटेगा, जिसे गांव में दिड़हा के नाम से भी जाना जाता है, और वो नॉन वेनमस होता है। तो मुझे एक बार कील बैक ने काटा भी, तो मैंने जब उसकी डिटेल निकाली तो वो नॉन वेनमस था। तो मैंने इसे काफ़ी ही इसकी पढ़ाई की, काफ़ी रात रात जाग कर मैं इसकी पढ़ाई करता था। ऐसे ही मुझे लोगों का फ़ोन आता गया और मैं उनके यहाँ रेस्क्यू करता गया। कई जगह तो ऐसा था कि मैं अगर नहीं पहुँच पाता था तो कई जगह उसको लोग मट्टी तेल पेट्रोल डालकर जला देते थे, तो बहुत ज़्यादा दुख होता था। फिर भी मैं जाता था, उनको बचाता था, लेकिन जहाँ नहीं बचा पाता था तो बहुत ज़्यादा मुझे दुख होता था। फिर भी मैंने उनका रेस्क्यू किया और मैं उसे अच्छे से प्लेस पर ले जाकर रिलीज़ किया।
अच्छा, आगे क्या प्लानिंग है और कितने सालों से ये सांप और ये सारी चीज़ें पकड़ लो, आगे क्या प्लानिंग है?
मुझे लगभग 12 साल हो गया रेस्क्यू करते हुए, 13 साल लगा है। आगे का तो मैंने काफ़ी अपील की वन विभाग से कि मुझे अपने साथ रखा जाए। वन विभाग में कोई मदद नहीं की। वो बोलते आप जहाँ जाओ अपना चार्ज किया करो, जो आपका चार्ज है वो चार्ज लिया करो। बाकी तो ऐसा ही बस चलता गया। आज 12-13 साल हो गए, किसी ने सपोर्ट नहीं किया, बस जैसा गया वो चलता चला गया।
अच्छा लगता है अब लोग आपको टार्जन कह के पुकारते हैं?
टार्जन तो मुझे बहुत ही छोटा था जब मैं स्नेक को वीडियो फ़ोटो डालने लगा Facebook पे, तो लोग मुझे टार्जन बोलने लगे। काफ़ी अच्छा लगा मुझे नाम की टार्जन, तो मैंने इस टार्जन ही नाम को और फिर हर जगह पोस्ट करना चालू कर दिया।
कोई ऐसी घटना घटी जो अब तक बारह सालों में आपने?
एक बार कोबरा मुझे बाइट हो गई थी, जो कि स्क्रैच बाइट थी। मैं स्वरूप रानी हॉस्पिटल भी पहुंच गया था। तो मुझे वहाँ पर एक अंधावा के आगे एक माउंटेन लेटरी जी स्कूल है, एक कोबरा वहाँ पर मुझे मतलब डसा।
इसके बाद अंकित को धीरे धीरे लोग जानने लगे और जहां कहीं भी कोई भी जहरीला जीव निकलता वहां पर अंकित सकुशल उसे पकड़कर सुरक्षित जगह पर छोड़ दिया करते। अंकित के चर्चे धीरे धीरे पूरे प्रयागराज के साथ साथ अन्य पड़ोसी जिलों में भी हो गए हैं। आपको बताते चले, अंकित ने दो साल पहले ही एक घर में घुसे मगरमच्छ को भी पकड़ा था, जिसके बाद वो काफी चर्चा में आ गए थे।
प्रयागराज के रहने वाले अंकित जायसवाल तकरीबन 12 सालों से सांपों को पकड़ते हैं और उनका रेस्क्यू करते हैं और हम वहीं मौजूद हैं कि आप देख सकते हैं हमारे ठीक पीछे भी अभी यहाँ सूचना मिली कि यहाँ पर एक सांप है जिसको रेस्क्यू करने के लिए अंकित यहाँ पर आए हुए हैं। हालांकि इनका पूरा नाम अगर हम बात करें तो अंकित जय जायसवाल है, लेकिन इनको जो लोग हैं वो अंकित टार्जन कह करके बुलाते हैं, क्योंकि पिछले 12 सालों से जिन घरों में सांप निकलता है तो ये वहाँ जाते हैं और रेस्क्यू करते हैं और उस सांप को सुरक्षित जगह, उस सांप को सुरक्षित जगह ये पहुँचाते भी हैं। और तभी से ये जो है लोग इनको अपने घरों पर बुलाते हैं। और अब ये इतने ज़्यादा इनका नाम हो चुका है सोशल साइट्स पे कि कहीं पर भी ऐसी अगर सूचना आती है कहीं सांप निकला है या बिछखोपड़ा निकला है, और इन्होंने एक बार तो मगरमच्छ भी एक घर में चला गया था तो वहाँ पर भी रेस्क्यू किया। ऐसे में अंकित कहना है कि वो डिस्कवरी चैनल देख करके उनको ये प्रेरणा मिली है और आगे भी ये कार्य लगातार जारी रहेगा। तो एक खास रिपोर्ट प्रयागराज से देखने को मिल रही है, जहां पर अंकित जायसवाल अंकित टार्जन बन गया है। वीडियो जर्नलिस्ट अंकित उपाध्याय के साथ सैयद आखिर रज़ा, माई भारत, प्रयागराज।